ओम शांति। मेरा भारत स्वस्थ भारत के स्वास्थ्य परिचर्चा में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। आज हम बहुत ही गंभीर विषय के बारे में बात करने जा रहे हैं और वो विषय है पीसीओएस, जो कि लगभग 10 महिला में से एक महिला इस पीसीओएस की शिकार है। और वर्तमान समय में देखा जाता है कि ये बीमारी दिन ब दिन प्रतिदिन गंभीर रूप धारण करती जा रही है। तो आज हम इसके कारण जानेंगे, ये समस्या क्या है, इसके लक्षण क्या है, ये सारी बातें हम जानेंगे। और इसके लिए हमारे बीच में एक बार फिर से स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर पुष्पा पांडे जी हैं। डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, आपका इस स्वास्थ्य परिचर्चा में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, ओम शांति।
ओम शांति। सबसे पहला सवाल डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, जैसे हम पिछले एपिसोड में भी महिलाओं के स्वास्थ्य संबंधित बहुत सारी चर्चाएं करते आ रहे हैं और इससे उन्हों को लाभ भी मिला, उनके माध्यम से बहुत सारे प्रश्न भी हमारे पास आए और आपने बहुत ही अच्छे तरीके से उन प्रश्नों का अपने जवाब भी दिया हमारे दर्शकों को।
जी। जी, जी।
तो आज विशेष ये बात है कि जो समस्या हमने रखी है पीसीओएस, इस विषय में हम बात करेंगे।
जी, जी।
तो सबसे पहले बेसिक जानकारी कि पीसीओएस होता क्या है।
पीसीओएस अगर इसका फुल फॉर्म कहें, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम।
हम्म। जी जी।
तो जैसे नाम से ही पता चलता है, पॉलीसिस्टिक सिस्ट मतलब कि बहुत सारे सिस्ट बन जाना।
हम्म, हम्म। जी। अच्छा, ब्लड जी।
सिस्ट छोटी-छोटी गठाने जिसको कहें, हाँ, छोटी-छोटी गठाने, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम मतलब कि ओवरीज जो कि अंडाशय होता है, हाँ, जैसे हमने भी पहले भी बताया था, हाँ, ओवरीज जो होती हैं तो उसमें बहुत छोटे-छोटे मणियों के समान हम्म, गठाने बन जाती हैं, है ना।
जी जी जी। गठाने हो जाती थोड़ी छोटी छोटी। जी। जी जी। जी जी। पहले भी बताया आपने जो ये ओवरीज होता है। जी। जी जी जी। जी। हाँ जी।
और इसमें दिया भी हुआ है, बहुत अच्छे से चित्र भी दिया हुआ है इसमें, ये देखिए, ये देखिए, ये है, ये छोटे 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 है ना मणि जैसे ये हैं पूरा।
हम्म हम्म। जी जी। हाँ जी, हाँ जी, छोटे छोटे गठान उसमें है। जी जी जी।
अगर उसको काटा जाए तो देखिए एक लाइन से कैसे छोटी छोटी है ना।
हम्म। जी।
तो जो नॉर्मल ओवरी होती है वो ऐसी नहीं है, थोड़ी साइज में भी बड़ी हो जाती है, साइज में भी बड़ी हो जाती है क्योंकि छोटे छोटे बहुत सारे सिस्ट बन जाते हैं, इसका वॉल्यूम भी थोड़ा सा बढ़ जाता है।
हम्म हम्म। बड़ी हो जाती है। हम्म हम्म हम्म। जी।
वैसे तो क्या होता है कि नॉर्मल दो या तीन ऐसे अंडे बनते हैं थोड़े, और फिर बाद में चौदहवें पंद्रहवें दिन जो है वो फूट जाते हैं, और फूटने के बाद फिर उसके बाद सात दिन बाद नॉर्मल मेंसेस आ जाता है।
जी। जी। जी जी। हम्म हम्म हम्म।
लेकिन यहाँ पर बहुत सारे छोटे छोटे बन जाते हैं, हम्म, तो उससे क्या होता है कि अंडे फूटते भी नहीं हैं, तो ये बहुत सारी इसमें से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, समस्या का रूप ले लेती हैं।
हाँ जी। जी। हम्म, समस्या का रूप ले लेते हैं अंडे। जी जी।
डॉक्टर Pushpa Pandey जी, तो आपने बताया कि पीसीओएस क्या है, लेकिन ये किन लोगों में ज़्यादा चांस होते हैं इस बीमारी को आने में?
हाँ, पहली बात तो ये इसमें होता क्या है ये भी हम थोड़ा सा और जानें कि इस इसमें होता क्या है एक्चुअल में।
जी, हम्म हम्म ये होता क्या है जी, और किस उम्र से शुरू होता है?
हाँ हाँ हाँ, पहले थोड़ी सी इसकी चर्चा करें तो पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम जो होता है ये लगभग 12 से 45, अर्थात जब से मिनार्की चालू होती है और मेनोपॉज, ये तो हम चर्चा कर ही चुके हैं मिनार्की क्या है, मेनोपॉज क्या है, है ना।
जी जी। हम्म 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 जी। जी जी। जी जी जी। जी जी।
अर्थात जब से मेंसेस शुरू होता है तो मिनार्की है, जब मेंसेस एंड होता है तो मेनोपॉज कहलाता है।
शुरू होते हैं और जब मेंसेस स जी जी।
तो उसके बीच में ये हार्मोनल प्रॉब्लम है, एंडोक्राइन प्रॉब्लम है।
जी। हाँ जी।
हाँ, उसके बाद तो आ, क्योंकि एंडोक्राइन अपना मतलब कि ईस्ट्रोजन हार्मोन समाप्त हो जाता है तो प्रॉब्लम नहीं होती है, है ना।
जी जी। जी जी।
तो दोनों के बीच में ही मुख्य समस्या आती है।
हाँ जी।
तो जब से मेंसेस स्टार्ट होता है तब से प्रॉब्लम होती है।
हम्म हम्म।
तो एक्चुअल में इसमें होता क्या है कि इसके वैसे अभी वैसे तो बहुत सारे लक्षण हैं, लेकिन बहुत सारे लक्षणों में से तीन मेन हैं और उसमें से दो लक्षण होने चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म, जी।
एक पहला तो लक्षण, जैसे हमने बहुत लंबी चर्चा की ना, कि मेंस्ट्रुअल जो साइकिल है वो इरेगुलर होती है, मतलब बहुत लंबे समय, हाँ, लंबे समय तक, हाँ हाँ, लंबे समय तक मतलब उसमें नहीं आता है और फिर उसके बाद आता है तो लगातार आता रहता है, ये भी हो सकता है, है ना।
हम्म हम्म। जी। रुक रुक के आना जी, या लंबे समय तक चलना। जी। जी। लगातार आता है। जी जी।
वैरायटी इरेगुलरिटीज हो जाती हैं, लेकिन कम हो जाता है, मेनली इसमें कम हो जाता है।
हम्म हम्म। कम हो जाता है। हम्म हम्म।
एक तो ये होता है, और जो दूसरा होता है कि इसमें जो कि हार्मोन जो होता है ना, मेल हार्मोन जिसको बढ़ जाता है, टेस्टोस्टेरोन या एंड्रोजन किस जिसको कहें तो बढ़ जाता है, तो उसके लक्षण दिखाई देने लगते हैं।
जी, वो बढ़ जाता है। जी। जी जी। हम्म हम्म।
तो दो लक्षण तो अपने को बाहर से,
कैसे मालूम चलता है कि ये लक्षण मेल जो हार्मोन्स है वो दिखाई देने लगते हैं?
हाँ, मेल हार्मोन के जो लक्षण होते हैं ना, जैसे कि मेल्स में हेयर्स होते हैं, फीमेल्स में नहीं होते हैं ना, तो वो इसी के कारण होता है, टेस्टोस्टेरोन के कारण होता है।
जी। जी। अच्छा। नहीं होते हैं। अच्छा अच्छा।
तो एक तो हेयर उसमें आने लगते हैं तो फीमेल्स में, हाँ, तो चिन में आ जाएगा, कभी यहाँ गालों के आसपास आ जाता है, है ना, ये हो जाता है।
जी। फीमेल्स में। जी। जी। गालों में भी आ जाएगा। जी जी। जी।
और जैसे आ, मेल्स में मेंसेस भी नहीं होता है, एक ये भी होता है ना एंड्रोजन के कारण, तो उसको इसी कारण ये मेंसेस की प्रॉब्लम होती है।
जी जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
टेस्टोस्टेरोन जो बढ़ जाता है तो थोड़े से एक्नी, मतलब इसको हम कहते हैं ना मुहासे, हिंदी में मुहासे कहते हैं।
हम्म। मुहासे। जी जी जी।
तो और भी मेल हार्मोन के लक्षण आते हैं, लेकिन ये मुख्य जो हमको दिखाई देता है, जैसे आप कह रहे हो कि कैसे पता लगे, है ना, तो वो हो जाता है।
हम्म हम्म। जी।
और जो तीसरी बात है वो हमको अल्ट्रासाउंड में पता चलता है।
अच्छा।
अल्ट्रासाउंड में हमको छोटे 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 जैसे हमने कहा सिस्ट दिखाई देते हैं।
जी, जी।
तो इन तीन में से अगर दो लक्षण हैं तब हम उसको पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम कहते हैं।
हम्म। जी, जी।
सिंड्रोम मतलब कि बहुत सारे लक्षण एक साथ जब आ जाते हैं, तो तीन में से दो होना चाहिए।
जी। जी।
और ये जो शुरुआत होती है ये लगभग इसमें अपने बारह के बाद होती है।
हम्म, हम्म, हम्म।
फिर जो आप बोल रहे थे कि मतलब किन लोगों में ज़्यादा पाया जाता है?
हाँ, किन लोगों में ज़्यादा पाया जाता है या, या फिर इसकी कोई एज फिक्स होती है क्या?
नहीं, एज ऐसा फिक्स नहीं है।
नहीं होती।
वैसे तो इसके कारण भी बहुत सारे हैं, है ना, तो वो कारण के अनुसार हो सकता है उसको मदर के वूम्ब से ही हो, है ना, मदर में भी हो, जेनेटिक भी हो सकता है, लेकिन जो लक्षण दिखाई देते हैं वो इसी उसमें दिखाई देते हैं।
जी, जी। हम्म। हम्म, हम्म। जी। जी, जी।
तो किसमें ज़्यादा पाया जाता है, तो मेन जो ओबेस, जो मोटे लोग हैं, मोटे हो जाते हैं ना, मोटापा एक, मोटापा एक बहुत बड़ा वजह है, एक मोटापा है।
अच्छा। मोटापा भी इसका एक वजह है। वजह। जी।
और दूसरा जो जेनेटिक तो हो इस हम्म
जैसे आपने मोटापे की बात की, तो फीमेल में फिर भी कितना वेट होना चाहिए?
वेट जो है,
लगभग उनको कितना फिट रख रहना चाहिए अपने आप को?
फिट मतलब जितना हाइट लगभग होता है ना, हाइट के अनुसार अलग अलग वो होता है वेट, हाइट के अनुसार उसका वेट रहना चाहिए पूरा, है ना।
जी, हाइट के अनुसार वेट होना। जी। जी, जी, जी। हम्म।
जैसे अब जितने सेंटीमीटर है लगभग, है ना, तो उतना ही उसमें केजी उतना वेट होना चाहिए उसका उसमें।
हम्म, हम्म। जी, जी।
और
कई ऐसी फीमेल होती है ना कि वो हेल्थ भी होता है उनका तो भी अपने आप को मोटे नहीं समझते, बोलते नहीं मेरा वेट ठीक है।
नहीं नहीं ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है।
जी।
मोटापा तो मोटापा ही होगा।
जी, जी।
अब अगर हाइट कम है, है ना, तो फिर उसके हिसाब से हो तो ओबेसिटी तो होगी ही ना।
जी। हाँ, इससे मतलब चलता है कि वो अपने आप से कुछ ना कुछ बेईमानी कर रहे हैं, हेल्थ है लेकिन ध्यान नहीं दे रहे हैं।
<laughs> ध्यान नहीं दे रहे हैं पूरा।
<laughs> ध्यान ध्यान नहीं दे जी।
पूरा उसमें, है ना।
जी।
तो ठीक है। तो अभी हम ये बात कर रहे थे ना, पीसीओएस की बात कर रहे थे कि किस में ज़्यादा होता है, तो ओबेस पर्सन इनमें ज़्यादा होता है, है ना, ओबेसिटी में होता है।
पीसीओएस की, जी। किस उम्र में? जी। जी। हाँ जी, जी, जी। हम्म, हम्म।
और साथ ही साथ जैसे हमने बताया कि जेनेटिक में हो सकता है, सीडेंटरी लाइफस्टाइल ऐसे लोगों में ज़्यादा होता है, जो कि आराम करना चाहते हैं, बस देर से उठेंगे, आराम से तैयार होंगे, ऑफिस वगैरह जहाँ काम कर रहे हैं जाएंगे, फिर आकर टीवी के सामने बैठ जाएंगे या मोबाइल वो करेंगे और खाना बढ़िया फास्ट फूड खाएंगे।
जी। जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। जी।
मतलब ऐसे लोगों में संभावना ज़्यादा ज़्यादा होती है।
ज़्यादा होती है। जी। आ, जैसे डॉक्टर पुष्पा जी आपने बताया कि ये कारण होते हैं कि लाइफ स्टाइल है, आ, डाइट ठीक नहीं लेते हैं, कि इसके अलावा और भी कुछ कारण हो सकते हैं?
हम्म।
जैसे मेंसेस समय पर नहीं आते तो आपने कारण बताए, लेकिन और भी क्या कोई कारण हो सकते हैं?
हम्म हम्म। नहीं, कारण तो मुख्य तो अभी भी एकदम एग्जैक्ट नहीं कहा जा सकता है, लेकिन इसको हम लाइफ स्टाइल डिजीज ही कहते हैं, जिसके कारण एंडोक्राइनल डिस्टर्बेंस होता है।
हम्म, जी। जी, जी, जी। जी, जी। तो क्या इसके माध्यम से क्या दूसरी कोई और समस्या या बीमारी आने का खतरा बढ़ सकता है क्या?
बिल्कुल बिल्कुल
जी।
बिल्कुल, इसीलिए इसको कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म।
ये लगभग 1935 में ये नाम हुआ था, तो पहले पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़ बोलते थे, है ना, लेकिन अब चूंकि लक्षणों का एक समूह है ना, इसलिए उसको आप कहते हैं पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम, है ना।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। जी, जी।
तो ये जो इसके कॉम्प्लिकेशंस तो बहुत होते हैं, है ना।
जी।
जैसे एडोलेसेंट एज से ही हम लें, अलग-अलग एज का लेते हैं हम, है ना, थोड़ा सा हम सरल शब्दों में समझेंगे,
हम्म। जी, जी। समझने के लिए। जी, दर्शक, दर्शक ताकि समझ सके।
हाँ, दर्शक समझ सकें कि क्या-क्या इसमें प्रॉब्लम आ सकती है, तो इसको कंट्रोल करना कितना ज़रूरी है।
जी। जी, जी। तो पहले किशोर अवस्था शुरू करें।
किशोर अवस्था से शुरू करते हैं।
जी।
जैसे किशोर किशोर अवस्था में है, किशोर अवस्था में अगर हो सकता है जेनेटिक हो, ओबेसिटी, मोटापा हो, क्योंकि अब आजकल पढ़ाई तो बचपन से ही बहुत चालू हो जाती है, है ना, बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं तो आउटडोर गेम्स तो ख़त्म ही हो जाते हैं, तो और उसके कारण पढ़ाई का स्ट्रेस भी रहता है।
जी, जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
एक स्ट्रेस भी एक बहुत बड़ा कारण है, बहुत बड़ा कारण है।
हम्म। स्ट्रेस भी बहुत बड़ा कारण।
स्ट्रेस वालों को ये पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम ज़्यादा होता है, है ना, क्योंकि उनको ज़्यादा और काम में मन नहीं लगता है, है ना, तो बैठे भी ज़्यादा रहते हैं।
हम्म, हम्म।
स्ट्रेस वाले की वैसे सीडेंटरी लाइफस्टाइल हो जाती है और तो बढ़ता ही जा रहा है बहुत ज़्यादा।
हम्म। जी, जी, जी। और आजकल तो बढ़ता ही जा रहा है। हम्म।
तो एडोलेसेंट एज में चूंकि उस समय भी स्ट्रेस स्टार्ट हो जाता है, पहले इतना स्ट्रेस नहीं था, बचपन से ही हो जाता है।
आजकल तो बचपन से ही हो जाता है। छोटा बच्चा भी कहता है कि मुझे टेंशन है।
हाँ हाँ, वो जो सिलेक्शन होता है तो पेरेंट्स को ज़रूर वो एग्ज़ाम देना पड़ता है <laughs> तो वो तो मतलब स्ट्रेस उस समय से चालू हो जाता है ना।
जी। जी, जी। जी, जी। जी, जी।
तो आ, उस समय फिजिकल प्रॉब्लम भी होती है, मेंटल प्रॉब्लम भी हो सकती है।
हम्म। जी।
फिजिकल प्रॉब्लम जैसे कहा कि अब मेंसेस स्टार्ट हुआ, वैसे तो दो साल इरेगुलर रहता है, लेकिन पीसीओएस के कारण बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी होती है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
उसके कारण इरेगुलर मेंसेस तो होता ही है, और स्कूल फिर थोड़ा सा जाने में मतलब वो हिचकिचाते हैं ना कि उनको बार बार वो मेंसेस के वो हो रही है, तो पढ़ाई में ज़्यादा ध्यान नहीं लगता, उस एज में भी बहुत ज़्यादा उसको प्रॉब्लम होती है फिर।
जी, जी। हम्म। हाँ जी। जी। जी।
हाँ, और थोड़ा सा मानसिक प्रॉब्लम भी उस समय हो जाती है, क्योंकि जब इतना लगातार उस टीन एज में ये प्रॉब्लम हो रही है और उस समय उसको पढ़ना है, बाकी उसके गोल्स हैं, लेकिन वो सारा ध्यान उसका इसी में हो रहा है, है ना, तो बहुत ज़्यादा वो एक्चुअल में स्ट्रेस से होता भी है और स्ट्रेस हो भी जाता है, इससे
हम्म, हम्म। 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 जी। अच्छा, उससे स्ट्रेस बढ़ भी जाता है बच्चों का।
बढ़ भी जाता है, मतलब स्ट्रेस कारण भी है और इससे बढ़ भी जाता है।
जी। हम्म, हम्म।
और काफ़ी डिप्रेशन जैसा भी हो जाता है।
हम्म, हम्म, क्योंकि आजकल कम एज में भी मेंसेस शुरू होने लगे इसलिए।
हाँ हाँ तो डिप्रेशन भी हो जाता है।
हम्म, हम्म।
तो ये प्रॉब्लम तो उस समय होती ही है।
हम्म, हम्म।
फिर जब एडोलेसेंट एज आती है, तो एडोलेसेंट एज के बाद, है ना, ये तो एडोलेसेंट एज की हमने बात की, फिर मिडिल एज जिसको हम रिप्रोडक्टिव एज कहते हैं, है ना, तो रिप्रोडक्टिव एज में भी प्रॉब्लम स्टार्ट होती हैं।
जी। जी। हम्म। हाँ जी। हम्म, हम्म।
अब उस समय अधिकतर जो हम लोगों के पास आती हैं,
हम्म, हम्म।
लेडीज़ आती हैं, तो या तो मेंसेस प्रॉब्लम ही आती है, जैसे पहले में एडोलेसेंट एज में है कि इरेगुलर मेंसेस है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा जो आती है कि स्टर्लिटी, स्टर्लिटी मतलब कि बच्चे ना होना, बच्चे ना होना, है ना, जिनके बच्चे नहीं होते उनको हम मेडिकल भाषा में स्टर्लिटी या इनफर्टिलिटी बोलते हैं, है ना, जिनकी फर्टिलिटी लेवल थोड़ा सा कम है वो हम बोलते हैं।
हम्म। बच्चे ना होना। जी, जी। जी, जी, जी। कम हो जाता।
तो उस एज में मेन इनफर्टिलिटी के लिए आते हैं, है ना।
हम्म, हम्म।
और अगर मान लो प्रेगनेंसी हो भी गई तो एबॉर्शन होते हैं, है ना, क्योंकि हार्मोन लेवल डिस्टर्ब है तो उसके कारण भी होता है।
हम्म। हाँ जी। हम्म, हम्म। हम्म।
और अगर मान लो प्रेगनेंसी होती है, फिर उसके बाद इसको हम कहते हैं प्री एक्लेम्शिया।
ये क्या होता है?
प्री एक्लेम्शिया मतलब कि ब्लड प्रेशर, ये बहुत खतरनाक कंडीशन होती है प्रेगनेंसी के समय, वो ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, ब्लड प्रेशर भी बढ़ता है।
हम्म। हाँ जी। हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा, उस दौरान। जी।
एक एक ऐसी कंडीशन होती है प्रेगनेंसी के समय, और अगर उसको कंट्रोल ना किया जाए, पैरों में सूजन भी आ जाता है, कंट्रोल ना किया जाए तो झटके आने लगते हैं प्रेगनेंसी के दौरान, कंट्रोल ना किया जाए तो प्री एक्लेम्शिया के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं इस समय, तो ये भी प्रॉब्लम हो जाती है मिडिल एज में।
हम्म, हम्म। हम्म। अच्छा, प्रेगनेंसी के दौरान अगर कंट्रोल ना किया जाए तो। जी। जी। हम्म। जी, जी।
और, और भी दूसरे कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, जैसे कि डायबिटीज़ की संभावना भी ज़्यादा हो जाती है, है ना, कार्डियक प्रॉब्लम मतलब हार्ट प्रॉब्लम भी ज़्यादा बढ़ जाती है।
जी, जी। जी, जी।
और इसमें डायबिटीज़ का जो कारण होता है वो इंसुलिन रेजिस्टेंस रहता है।
अच्छा, ये क्या होता है पुष्पा जी, थोड़ा बताएंगे दर्शकों को?
हाँ, इंसुलिन रेजिस्टेंस ऐसा होता है कि पेनक्रियाज नाम की एक ग्लैंड होती है हमारे अंदर, और उस पेनक्रियाज में इंसुलिन रिलीज होता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। जी, जी।
तो हमारे शरीर में जो ग्लूकोज होता है, तो ग्लूकोज को एब्जॉर्ब करने के लिए इंसुलिन की आवश्यकता होती है ना।
हाँ जी। अच्छा, अच्छा।
तो इंसुलिन लेवल चूंकि अब उसका जो कार्य होता है वो ठीक से नहीं हो पा रहा है, तो शुगर लेवल शरीर में बढ़ जाता है और उसके कारण डायबिटीज़ की संभावना ज़्यादा बढ़ जाती है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी। बढ़ जाता है। बढ़ जाती है। जी, जी।
तो इसलिए ये इस बीमारी में, और मोटापा होता है तो मोटापे के कारण भी इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ जाता है, तो ये प्रॉब्लम होती है।
जी, जी। जी।
और ऐसे लोगों को देखा गया है कि मिडिल एज के बाद, वैसे तो मेनोपॉज तक अब हार्मोन ख़त्म हो गए, तो अब ओवरी अपना काम करना बंद कर देती है, लेकिन एंडोमेट्रियल कार्सिनोमा इसके चांसेस बढ़ जाते हैं।
जी। हाँ जी। हम्म, हम्म। जी। जी, जी।
तो ये अलग एज में कुछ अलग अलग प्रॉब्लम्स आती हैं।
आती है। जी। हाँ, ये तो ही कुछ प्रॉब्लम की बातें, समस्याएं कि इस एज में कुछ कुछ इस बीमारी के दौरान या फिर इस समस्या के दौरान कुछ दूसरी बीमारियों के भी आने के खतरा होते ही है। आ, आपने जैसे बताया कारण भी बता दिए, लेकिन अब हम बात करेंगे लक्षणों की। तो कुछ लक्षण तो कारण बताते ही समय मालूम <laughs> चल गए, फिर भी इसके अलावा और भी कोई लक्षण हो सकते हैं क्या?
बता रहे समय। हाँ हाँ। हम्म, हम्म, हम्म। तो हम देखें कि इसमें हार्मोन लेवल डिस्टर्ब होता है।
जी जी।
तो जब हार्मोन लेवल डिस्टर्ब होता है तो उसके सारे लक्षण दिखाई देने लगते हैं।
हम्म हम्म। जी, जो तो आपने बताया कि बाल आ जाना।
हाँ, तो जैसे हमने कहा कि टेस्टोस्टेरोन बढ़ जाता है, तो टेस्टोस्टेरोन के कारण जो भी महिलाओं में प्रॉब्लम, वैसे तो एस्ट्रोजन ज़्यादा रहता है महिलाओं में और टेस्टोस्टेरोन थोड़ा रहता है, बहुत ज़्यादा नहीं रहता, थोड़ा रहता है, लेकिन इसका लेवल बिल्कुल चेंज हो जाता है, है ना।
जी। जी जी। जी जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
एक हम हार्मोन कहते हैं एलएच और एफएसएच लेवल। हाँ, खैर ये ज़्यादा जानने की आवश्यकता नहीं है, ज़्यादा इसको डिटेल में जानने की आवश्यकता नहीं होती है।
ये क्या? अच्छा। जी।
एलएच मतलब होता है कि एलएच ज़्यादा बढ़ जाता है, एफएसएच कम हो जाता है।
जी।
तो ये तो हमारा मेडिकल उसमें हम लोग देखते हैं कि दोनों की रेशो में चेंज आ जाता है, लेकिन उसके कारण जो ये दूसरे मेन हार्मोन जो काम करते हैं, एस्ट्रोजन जो महिला का हार्मोन होता है और जो पुरुषों का जो हार्मोन होता है वो टेस्टोस्टेरोन कहलाता है ना।
जी। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी जी।
तो टेस्टोस्टेरोन ज़्यादा बढ़ने के कारण, है ना, स्किन ऑयली तो होती ही है और बहुत ज़्यादा मुहासे वगैरह आ जाते हैं।
हम्म। मुहासे बाल आ जाते हैं।
हाँ, और बालों की ग्रेडिंग जो होती है वो धीरे धीरे बढ़ती जाती है, वो ग्रेडिंग भी डिफरेंट हो, होती जाती है।
अच्छा। हम्म।
पहले तो फेस में आएगा, फिर उसके बाद अंदर बॉडी चेस्ट में भी आने लगता है, एब्डोमेन में आने लगता है, बहुत ज़्यादा है।
जी।
मतलब जो जगह नहीं आने चाहिए महिलाओं के, वहाँ आने लगते हैं।
जी जी। महिलाओं को। जी जी।
अब वैसे तो फीमेल्स में भी हेयर्स तो रहते हैं, लेकिन वो अलग रहते हैं, लेकिन मेल टाइप पैटर्न और बाल्डनेस, मतलब कि यहाँ पर भी जैसे मेल्स का होता है ना कि बाल यहाँ पर झड़ जाते हैं, बाल्डनेस हो जाती है ना, तो ऐसे ही इसमें भी प्रॉब्लम हो सकती है।
जी। जी जी जी। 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 जी जी जी।
थोड़ा सा यहाँ पर भी पीछे थोड़ा सा ब्लैक सा निशान पड़ जाता है, ये सारी।
पड़ जाता है।
और अगर बहुत ज़्यादा सूजन आ रही है, आपको लग रहा है कि मोटापा बढ़ता जा रहा है, वैसे मोटापा बढ़ने का और भी तीनों एज में देखा हमने कि हाइपोथायरॉयडिज्म एक बहुत बड़ा कारण है।
हम्म। जी जी। हम्म हम्म। जी।
हाँ, तो कभी-कभी मोटापे का कारण हाइपोथायरॉयडिज्म ये होता है, आ, लेकिन मेन लाइफस्टाइल के कारण जो होता है मोटापा, तो इसमें बढ़ता है।
हम्म हम्म। बढ़ जाता।
जो ओबेसिटी होती है ना, ओबेसिटी डिफरेंट और हाइपोथायरॉयडिज्म के कारण थोड़ा सा मोटापा डिफरेंट हो जाता है, तो मोटापा बढ़ जाता है।
हम्म। बढ़ जाता है। जी जी।
और जैसे हमने साइकिल की बात की थी कि अगर साल में ऐसे बार बार तीन महीने, चार महीने, पाँच महीने में आपको आ रहा है तो पीसीओएस हो सकता है, ये चेक कराना चाहिए, ये ऐसा हो सकता है।
हम्म हम्म। जी, जी। अच्छा। हम्म, हम्म। बार बार आ रहा है तो चेक जरूर कराएं।
बार बार नहीं, कम आ रहा है, कम आ रहा है, बार बार तो मतलब जल्दी जल्दी आ रहा है, तो इसमें जल्दी नहीं आता है, यूजुअली डिले होता है और कम होता है।
कम आ रहा है। जी। जल्दी जल्दी आ रहा है, कम होता है,
तो अगर किसी महिला को ऐसा होता है तो फिर चेक कराना चाहिए।
चेक कराना चाहिए। जी। आ, डॉक्टर पुष्पा जी, आपने लक्षण बताए, लेकिन इस पीसीओएस को रोका कैसे जा सकता है? कुछ उपाय है इसके?
हाँ, रोकने के लिए जैसे हमने बार-बार यही कहा कि यह जो बीमारी होती है ये लाइफस्टाइल डिजीज मेनली होती है।
हम्म। हम्म, हम्म।
जेनेटिक रोल है वो तो ठीक है, लेकिन जेनेटिक को भी, वैसे तो आज हर बीमारी जिसका कारण नहीं पता लगता उसको हम जेनेटिक ही कह देते हैं, लेकिन आज मेडिकल साइंस जेनेटिक्स से ज़्यादा एपिजेनेटिक्स को मानता है।
हम्म, हम्म। जेनेटिक ही कह देते हैं। हाँ जी। उस हम्म, हम्म।
एपिजेनेटिक्स वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट।
जी।
एपिजेनेटिक मतलब होता है कि आपकी डाइट क्या है, आपका एनवायरनमेंट क्या है, उस पर भी डिपेंड करता है।
डाइट, हम्म, हम्म। हाँ जी।
क्योंकि जीन्स जो होती हैं, जीन्स का एक डेफिनेट स्ट्रक्चर होता है।
हम्म, हम्म।
मान लीजिए ये बीमारी भी कोई भी लो, आपने अपनी माँ से लिया है ना, लेकिन अगर आपने उसको ध्यान दिया कि मेरे को डाइट प्रॉपर लेना है, मेरे को मोटापा नहीं होना चाहिए, है ना, तो आपको हो सकता है ये ना हो।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी।
इसको हम कहते हैं एपिजेनेटिक्स, है ना।
जी, जी।
तो जो इसको रोकने का यही है कि आप अपनी लाइफस्टाइल चेंज करो।
जी, जी।
तो लाइफस्टाइल में मेनली जो होता है वो डाइट, एक्सरसाइज और स्ट्रेस कम,
डाइट, एक्सरसाइज, कम।
स्ट्रेस कम।
जी, जी।
मतलब हम देखते हैं कि हर बीमारी में कहीं ना कहीं लाइफस्टाइल जुड़ा हुआ है, और इस ये बीमारी में तो खास,
जी, जी। जी, जी, जी।
भाई इन्फेक्शन तो कहीं बाहर से आता है, लेकिन इन्फेक्शन नहीं है इसमें।
हम्म, हम्म, हम्म।
कोई इन्फेक्शन या मच्छर काटने से या कुछ ऐसा नहीं होता है कि कोई वायरस आ गया कि बैक्टीरिया आ गया, इसमें ऐसा नहीं होता है।
हम्म, हम्म। हम्म। जी, जी। जी, जी। जी, जी।
जैसे कम्युनिकेबल डिजीज जो होती हैं कि इन्फेक्शन के कारण होती है, इसमें ऐसा कुछ नहीं होता है।
जी, जी। तो जैसे आपने डाइट की बात की, तो डाइट क्या लेना चाहिए हमारे दर्शकों को बताइए।
इस हाँ, डाइट,
जी।
डाइट जिसको हम कहते हैं हेल्दी डाइट, बैलेंस डाइट।
हम्म। जी।
तो इसमें हमें, जैसे हमने पहले भी देखा, लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स डाइट लेना चाहिए।
हम्म, हम्म। जी।
लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स का मतलब है ऐसा हम भोजन लें जिससे कि हमारा ब्लड ग्लूकोज लेवल एकदम से ना बढ़ जाए।
हम्म। अच्छा।
जैसे मान लीजिए हम शुगर लेते हैं, है ना, शुगर लेते हैं तो डायरेक्ट हमारे ब्लड में वो जाता है और एकदम से बढ़ जाता है, है ना।
हम्म हम्म। जी।
लेकिन ऐसा भोजन जैसे कि ज्वार है, बाजरा, ओट, ओट कहते हैं ना, हाँ ओट्स जो होते हैं, इसका लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है।
हम्म हम्म। बाजरा, ओट्स, जी। जी। हम्म हम्म।
तो इस तरह से ये वाली चीज़ें लेनी चाहिए कि मतलब अनाज लें, ऐसा नहीं कि अब अनाज खाना, क्योंकि हम वेजिटेबल फ्रूट्स की ज़्यादा बात करते हैं, हाँ, तो ऐसा नहीं कि अनाज ही नहीं खाओ, अनाज लेना है, लेकिन जिनका ग्लो पर्याप्त मात्रा में ले।
हम्म हम्म। हाँ जी। अनाज भी लेना है। पर्याप्त मात्रा में। जी।
मान लो एडोलेसेंट एज है, वो सिर्फ फ्रूट्स और वेजिटेबल खाना चालू कर दी तो उसको अच्छा कार्बोहाइड्रेट और कैसे मिलेगा ना, प्रोटीन कैसे मिलेगा, क्योंकि तो ग्रोइंग एज है, तो हमको तो हर चीज़ चाहिए ना, प्रोटीन भी चाहिए, कार्बोहाइड्रेट चाहिए, सब चीज़ें चाहिए, लेकिन ऐसा कार्बोहाइड्रेट लें जिसको हम लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स कहते हैं, है ना।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो जैसे ज्वार है, बाजरा है, जैसे हमने ओट्स की बात की, ये वाली चीज़ें ज़्यादा लें, मैदा ना लें, मैदा नहीं लेना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म। अच्छा।
जो रिफाइंड चीज़ होती है ना वो नहीं लेना चाहिए, रिफाइंड शुगर भी नहीं लें, रिफाइंड मैदा भी नहीं लें। अब आपको मीठा खाना है तो वैसे तो गुड़ में भी वही होता है, गुड़ में भी वही होता है, लेकिन गुड़ ले सकते हैं क्योंकि इसमें आयरन होता है और बहुत इसमें केमिकल्स नहीं रहते हैं।
हम्म हम्म। गुड़ ले सकते हैं। हम्म। हम्म हम्म।
शुगर जो होता है वो बहुत रिफाइंड होता है, उसमें केमिकल्स भी होते हैं, वो नुकसान भी करता है।
जी जी।
और इसमें तो गुड़ में थोड़ी फ़ायदे वाली चीज़ें होती हैं, तो लें, लेकिन कम लें, मतलब मीठा कम लें।
हम्म। कम ले।
चॉकलेट ये नहीं लेना चाहिए, है ना, क्योंकि अब बचपन से जब युवा, और ये आजकल तो चॉकलेट का भी फैशन है ना, हाँ हाँ हाँ, ये तो लेना ही नहीं चाहिए।
हम्म हम्म। चॉकलेट का और बाहर खाने का बर्गर, पिज़्ज़ा, ये सारी चीज़ें खाते हैं।
जैसे आप फास्ट फूड की बात कर रही है तो हमने मेन किए फास्ट फूड तो बिल्कुल भी नहीं लेना है।
हाँ, ये तो फैशन ही बन गया है। क्या पसंद है?
फास्ट फूड, ये पिज़्ज़ा, ये जो आपने पता नहीं आजकल क्या क्या आ, आ गए हैं, हमें तो नाम भी नहीं मालूम है ज़्यादा, है ना।
क्या-क्या नाम पड़ गए हैं। जी। जी, बर्गर जो बोलते हैं।
हाँ, वो तो हम लोगों ने तो कभी खाया भी नहीं और हमको तो हाँ पता नहीं, हमें तो ज़्यादा ही मालूम नहीं है।
हम्म, चाइनीज़ होता है एक। जी।
तो ये सब आजकल ही बनने लगे, पहले नहीं बनते थे ये।
जी। हम्म हम्म। जी जी।
हाँ, तो ये बीमारी भी अभी ज़्यादा बढ़ गई है।
जी जी।
हर ये बीमारी नहीं, हर बीमारी, लेकिन इसका इंसिडेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गया, बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है।
हम्म हम्म।
हम देखते हैं कि ओपीडी में लगभग 25% जो होते हैं वो इसी के केस रहते हैं, पीसीओएस के केस रहते हैं, मतलब इतना ज़्यादा इसमें बढ़ गया है।
हम्म हम्म। जी।
तो ये हमें डाइट में ध्यान देना है, फ्रूट्स लें, वेजिटेबल्स लें, वो तो बहुत फ़ायदा करता है, है ना।
हम्म। जी जी।
और उसमें जो शुगर होता है वो कॉम्प्लेक्स शुगर होता है, शुगर तो उसमें होता है लेकिन ऐसा वाला नहीं रहता है, वो नुक्स-, नुकसान नहीं करता है।
जी जी। हम्म हम्म। हाँ जी।
तो हम ये सब भी ले सकते हैं।
ले सकते हैं।
और फैट वगैरह भी अच्छा लें तो फैट ऐसा, लेकिन ये जो डालडा, घी, तेल, ये जो है ना, ये नहीं लेना चाहिए ज़्यादा, है ना, कि बस पूड़ी खा रहे हैं, हम्म, पराठे खा रहे हैं।
हम्म, घी नहीं लेना चाहिए।
अब कई बच्चे ऐसा है कि अब एडोलेसेंट एज में थोड़ा बहुत ले सकते हैं, हम्म, थोड़ा वो तो लेना ही है क्योंकि फैट का भी एक प्रॉपर अमाउंट चाहिए ना, कार्बोहाइड्रेट भी चाहिए, फैट भी चाहिए।
थोड़ा बहुत ले सकते हैं। हम्म। जी जी। उसकी जगह थोड़ा शुद्ध घी ले लिया।
हाँ, शुद्ध घी भी बहुत ज़्यादा नहीं लेना चाहिए, है ना, थोड़ा ले सकते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं लेना चाहिए।
जी। थोड़ा ले सकते हैं। हम्म।
तो डाइट पे तो हमको ध्यान देना ही है।
हम्म।
फिर डाइट के बाद जो और बाकी बातें हैं वो भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, है ना।
हम्म हम्म। जी जी। तो ये तो हुई डाइट की बातें।
जी।
आ, आपने एक्सरसाइज भी इसमें बताया था कि एक्सरसाइज भी बहुत ज़रूरी है तो।
हाँ, एक्सरसाइज तो इसमें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे वो कोई भी लेवल हो, है ना, किसी भी कंडीशन में एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है।
जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और इसमें जो एक्सरसाइज है वो भी एरोबिक एक्सरसाइज।
हम्म। जी।
एरोबिक एक्सरसाइज का अर्थ होता है कि वॉक करना, दौड़ लगाना, साइकिलिंग करना, स्विमिंग करना, ये सब आता है।
हम्म। हाँ जी। हम्म
और डब्ल्यू एच ओ के अनुसार एक हफ्ते में, है ना, एक हफ्ते में, जैसे हमने पहले भी कई बार एक्सरसाइज की बात की है, तो एक मतलब हर एज में लगभग ये एक्सरसाइज वही होती है कि एरोबिक एक्सरसाइज तो सेम है।
हम्म हम्म।
अगर आप थर्टी मिनट पर डे करते हैं तो ये सफिशिएंट होता है, या इसको हम कहें कि दो घंटे तीस मिनट, है ना, मतलब इतना हम करते हैं अगर टोटल
हाँ जी। हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म।
एक हफ्ते में हो गया, या एक दिन में हम तीस मिनट या उससे थोड़ा सा ज़्यादा ज़्यादा करें तो अच्छा ही है।
जी जी।
हाँ, लेकिन विगरस एक्सरसाइज नहीं कि एक ही दिन में हम सारे कर लें, इसको डिवाइड करके करना चाहिए, पर डे हमको करना चाहिए।
हाँ जी हाँ। जी जी।
तो ये एक्सरसाइज करें तो बहुत अच्छा है। आउटडोर गेम खेलें उसमें हो जाता है। अगर जो आउटडोर गेम नहीं खेलता उसके लिए चलना, और ये बता रहे कि कितना चलना चाहिए।
जी जी। जी जी।
गेम्स खेलते हैं, जिम ज्वाइन करते हैं तो बहुत ही अच्छा। लेकिन एक बात खास ध्यान रखने की है कि जो पीसीओएस के जो पेशेंट्स आते हैं वो कहते हैं मैडम हम एक्सरसाइज कर रहे हैं लेकिन हमारा वजन नहीं घट रहा है।
कम नहीं हो रहा है।
लेकिन ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका वजन नहीं भी कम हो रहा है लेकिन आपके अंदर मेटाबॉलिज्म में चेंज आ रहा है।
जी।
तो मेटाबॉलिज्म में चेंज के कारण आपके हार्मोन में चेंज आएंगे।
हम्म।
मतलब आपको पसीना तो आ रहा है ना, पसीना आता है मतलब आपकी बेसल में
जी जी। वजन कम नहीं हो रहा लेकिन वजन बढ़ तो बढ़ बढ़ना जी।
बढ़ भी नहीं रहा है, लेकिन जो हमारी जो प्रणाली है, कार्य प्रणाली है, वो ठीक काम कर रही है।
जी जी। हम्म हम्म।
जब कार्य प्रणाली ठीक काम करने लगी तो जो ईस्ट्रोजन जो हार्मोन है वो भी बैलेंस रहता है।
हम्म। हाँ जी।
इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारा एक्सरसाइज हो, और स्ट्रेस तो कम होने के लिए मेडिटेशन जो सबसे अच्छी विधि है, सबसे अच्छी विधि मेडिटेशन है हमारी।
हम्म। बहुत ज़रूरी। जी। जी। जी जी।
तो मेडिटेशन तो हमको करना ही चाहिए, है ना।
हम्म हम्म।
और काउंसलिंग का बहुत ज़्यादा इसमें इम्पोर्टेंस है।
रोल है। जी।
आ, इसके बारे में हम और भी आगे लगातार चर्चा करते रहेंगे, लेकिन आपने बताया कि स्ट्रेस कम करने के लिए मेडिटेशन करना ही चाहिए। तो बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर पुष्पा पांडे जी, जो आपने ये पीसीओएस की समस्याओं के बारे में बताया और साथ में बताया कि डाइट हमें अच्छी लेनी है, एक्सरसाइज भी हमको करनी है और साथ में स्ट्रेस कम करने के लिए मेडिटेशन भी बहुत ज़रूरी है। धन्यवाद।
धन्यवाद। ओम शांति।
ओम शांति। सभी दर्शकों ने बहुत ही ध्यान से सुना होगा मुझे लगता है, और आप इसको सिर्फ सुनेंगे नहीं, फॉलो भी करेंगे। और भी हम इसके बारे में आगे बातें करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। ओम शांति।
ओम शांति।